हे फ्रेंड्स, क्या आप जानते हो दुनिया की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा किन दो देशों के बीच है? वो देश के नाम अमेरिका और कनाडा है, जिसकी कुल लंबाई 8,891 किलोमीटर है। और एक बात, दुनिया का सबसे छोटा अंतर्राष्ट्रीय ब्रिज भी अमेरिका और कनाडा के बीच है। ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी है तो please like and subscribe my YouTube channel.